हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि एक दो दिन पहले जो है मैं अपने Paytm ऐप से अपना बैंक बैलेंस चेक कर रहा था, तो उस दौरान जो है बार-बार payment failed हो जा रहा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ यहाँ पे आ रखा है payment failed due to technical issue, ठीक है। तो ये मैंने एक दो दिन पहले ही ये अपना बैंक बैलेंस चेक करा था Paytm ऐप से, तो मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया था। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा था, ठीक है ना, Paytm ऐप का। तो यहाँ पर जो है मैं अपना बैंक बैलेंस चेक कर रहा था और ये बार बार payment failed हो जा रहा था। दोस्तों यहाँ पर जो है ना ये payment failed होने की जो ये प्रॉब्लम है, यहाँ पर आगे की साइड आपको लिखा हुआ आ जाता है कि क्या प्रॉब्लम है, या फिर आपने यूपीआई पिन गलत एंटर कराया तो यहाँ पर आपको आगे रीजन बता देता है कि payment failed किस वजह से हुई है। तो यहाँ पर मेरे को बता रखा है payment failed due to technical issue. अब देखिए टेक्निकल इशू यहाँ पर जो है बैंक का हो सकता है, ठीक है, जिसकी वजह से बार बार जो है फेल्ड हो जा रही है, क्योंकि जिस बैंक से हमारा हमारा मोबाइल नंबर अकाउंट होता है ना, अकाउंट लिंक होता है, तो वो उसके बैंक का जो है टेक्निकल इशू होता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको इस तरीके से अगर ये payment failed due to technical issue दिखाई देता है तो आपको आपको थोड़ा सा वेट करना है यहाँ पे दो चार घंटे का, क्योंकि देखिए बैंक की तरफ से अगर कोई भी टेक्निकल इशू है तो वो चौबीस घंटे के अंदर जो है ना लगभग सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो है अगर ये टेक्निकल इशू हमारे मोबाइल फ़ोन का है या फिर एप्लीकेशन का है, तो इसका मैंने और भी यहाँ पर जो है कंफर्मेशन करी थी, क्योंकि देखिए अगर एप्लीकेशन Paytm एप्लीकेशन की तरफ से कोई टेक्निकल इशू है तो यहाँ पर देखिए मैंने सबसे पहले तो करा क्या था कि अपना जो है मैंने प्ले स्टोर ओपन करा, ठीक है। प्ले स्टोर में मैंने ये चेक किया कि मेरा जो Paytm ऐप है वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारा Paytm ऐप जो ना वो अपडेटेड नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पर मेरा Paytm के सामने जो ओपन लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो यहाँ पर जो है ना पहले यहाँ पे अपडेट लिखा हुआ था, ठीक है, क्योंकि मैंने अपने Paytm ऐप को कई दिनों से अपडेट नहीं किया था, तो हो सकता है कि हमारा Paytm ऐप अपडेट नहीं भी होता है ना, जिसके कारण भी ऐप में कुछ छोटी मोटी कमी आने लग जाती है, ठीक है ना। तो इसलिए आपको ना Paytm ऐप को अपडेट करके जरूर रखना है, क्योंकि मेरे मन में तो ये डाउट हो गया था कि मेरा जो Paytm ऐप है वो अपडेट नहीं है, जिसकी वजह से शायद ये टेक्निकल इशू आ रहा है। हो सकता है कि ये एप्लीकेशन की तरफ से टेक्निकल इशू था, और क्योंकि मैंने अपडेट भी कर लिया था इसे, ठीक है ना। और देखिए यहाँ पर जो ना एक काम और करना है आपको कि अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर भी आपको चेक करके रखना है, ठीक है ना। सॉफ्टवेयर देखिए ये वैसे तो मेरे पास अपना जो है वीवो का मोबाइल फोन है, आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल फोन है उसमें आप जो है अपना सॉफ्टवेयर आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर कईयों के फ़ोन में सॉफ्टवेयर लिखा होता है, कईयों के फ़ोन में सिस्टम अपडेट लिखा होता है, ठीक है ना। तो ये आपको चेक कर लेना है कि आपका फ़ोन जो है वो अपडेटेड जरूर रहना चाहिए, ठीक है ना। तो ये दोस्तों मैंने अपना जो है एक बार अपना मोबाइल फ़ोन जो है रीस्टार्ट भी कर लिया था। का, काफ़ी सारे फ़ोनों में अगर आपके पास कोई दूसरी कंपनी का फ़ोन है, जैसे मान लीजिए आपके पास रेडमी या शाओमी का फ़ोन है, उसमें रिबूट आता है, रीस्टार्ट लिखा हुआ नहीं आता है, ठीक है। तो अपने फ़ोन को ना रिबूट या रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है ना। तो क्योंकि मेरे फ़ोन में तो रीस्टार्ट लिखा हुआ आता है, तो मैंने अपने फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट भी कर लिया था, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना मेरा ये मैंने दो तीन अपने प्रोसेस यहाँ पे करे थे, अपना Paytm ऐप भी अपडेट कर लिया था, रीस्टार्ट भी कर लिया था। तब तक जो है मेरा टेक्निकल जो इशू था, payment failed हो रहा था मेरा Paytm ऐप में, ये अ, मेरा टेक्निकल इशू जो है ना ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी तब तक, ठीक है। अब देखिए हो सकता है कि बैंक की तरफ से भी टेक्निकल इशू हो सकता है, ठीक है ना। क्या पता वो जब तक मैं अपना Paytm ऐप अपडेट कर रहा था, क्या पता तब तक वो बैंक की तरफ से जो हमारा टेक्निकल इशू आ रहा है जिसकी वजह से फेल्ड हो जा रहा है पेमेंट, वो तब तक सॉल्व हो गया वो, इस वजह से मेरा ये बाद में जो है बैंक बैलेंस दिखाई दे रहा था, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना अगर आपके साथ ये पे, payment failed हो जाता है तो उसके आगे आप पूरा पढ़ के देखिए कि वहाँ पर रीज़न क्या बता रहा है कि payment failed किस वजह से हुआ है। कई बार नेटवर्क की प्रॉब्लम आ जाती है, कई बार जो है हम गलत यूपीआई पिन एंटर कर देते हैं, कई बार जो है बैंक की तरफ से टेक्निकल इशू होता है, ठीक है। तो काफ़ी काफ़ी सारे बहुत से रीज़न ऐसे हो जाते हैं जिसकी वजह से payment failed हो जाता है। तो आपको है ना payment failed के आगे पूरा उसका पढ़ लेना है कि किस वजह से payment failed हुआ है, ठीक है ना। तो दोस्तों इतना ही मेरे को ये जानकारी देनी थी, क्योंकि मैं अपने Paytm ऐप से बैंक बैलेंस जब अपना चेक कर रहा था ना तो बार बार ये Paytm फेल्ड हो जा रहा था, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर बैंक की तरफ से टेक्निकल इशू है तो चौबीस घंटे के अंदर सॉल्व हो जाएगा या फिर दो चार घंटे के अंदर, ठीक है ना।